नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो जीडी कॉमर्स और आप सभी को पता ही होगा कि ज़्यादातर यूनिवर्सिटियाँ ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है और हमको जो है PDF बनाकर जो है वो भेजनी है ईमेल के ज़रिए, जो भी आपको लिंक दिया जाएगा उसके ज़रिए। और मेरे पास काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज आ रहे थे कि हमको PDF नहीं बनानी आती, उसका साइज़ नहीं करना आता और PDF में जो पेज होगा हम जिसकी इमेज क्लिक करेंगे उसका जो साइज़ है वो भी ए फोर होना चाहिए, जो आपकी PDF होगी उसमें जो पेज होगा वो भी ए फोर होना चाहिए, तो उसका साइज़ कैसे करेंगे। और जो PDF है अगर वो ज़्यादा एमबी की हो जाती है तो उसको हम कैसे कम करेंगे, क्योंकि वो ज़्यादा टाइम लेगी आपके ईमेल पे अपलोड होने में, तो उस PDF का साइज़ कैसे कम होगा अगर PDF का साइज़ जो है ज़्यादा एमबी का हो जाता है, और आपको ए फोर साइज़ कैसे करना है, तो ये सब मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि अगर आपने एक भी स्टेप मिस किया तो आप PDF बनाने में देरी कर दोगे और आपका जो टाइम है वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। तीन घंटे का आपके पास टाइम है एग्ज़ाम के लिए। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे PDF बनानी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आपको PDF बनाने के लिए और उसका साइज सेट करने के लिए जिस एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी वो है ये Adobe scan. इसको आप प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। ये अट्ठाईस एम बी की है, तो इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। वैसे तो प्ले स्टोर पे बहुत सी एप्लीकेशन है PDF बनाने के लिए, लेकिन अब आपको अगर अपना टाइम बचाना है तो इस PDF का यूज़ करिएगा, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है वो बेटर है। इसी में आपकी PDF बन जाएगी और इसी में आपका जो PDF का साइज़ है ए फोर वो भी हो जाएगा। वो मैं आपको दिखाता हूँ। हमने एप्लीकेशन डाउनलोड कर ली है, अब हम इसको ओपन करेंगे और ओपन करते ही आपको इस एप्लीकेशन के कैमरे से ही आपको जो अपनी आंसर शीट है उसकी पिक क्लिक करनी है। ऐसे अपना पेपर जो है आप सामने रखोगे और उसकी पिक क्लिक करोगे और जैसे ही पिक क्लिक करोगे आप अपनी आंसर शीट की, तो ये आपकी आंसर शीट की जो पिक है उसको अपने आप ही क्रॉप कर लेगा। और अगर आपको लग रहा है कि नीचे से बैकग्राउंड दिख रहा है आपकी पिक में, तो आप भी एडजस्टमेंट कर सकते हो उसकी। और फिर ऐसे नेक्स्ट पेज की आप पिक क्लिक करोगे। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा और एक बार इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। और साथ ही साथ आप अपने नेक्स्ट पेज की पिक क्लिक करोगे और PDF पेज का जो ए फोर साइज है वो कैसे बनेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। और ऐसे आप अपनी जो आंसर शीट है उसकी हर एक पेज की पिक क्लिक कर लोगे और एडजस्टमेंट कर लोगे ऐसे। नेक्स्ट पेज ऐसे ही मैं आपको एक एग्जांपल दे के बता रहा हूँ ये।
ऐसे पिक क्लिक कर कर कंटिन्यू पर आपको क्लिक करना है और ऐसे एडजस्टमेंट कर सकते हो आप, अगर आपको लगता है कि बैकग्राउंड दिख रहा है नीचे से। जब आप अपनी आंसर शीट की पिक क्लिक कर लोगे पूरी आंसर शीट की, फिर आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा और फिर आपको इसका साइज़ चेंज करना है, ए फोर साइज़ करना है। वो कैसे करना है वो भी आपको मैं बताता हूँ। आपको यहाँ पर री साइज़ दिख रहा होगा एक ऑप्शन, ये नीचे देखिए री साइज़ का ऑप्शन है एक, ये रहा। इस पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करके आपको आगे स्वाइप करना है इसको और यहाँ पर लिखा है ए फोर पोर्ट्रेट और ए फोर लैंडस्केप। आपको लैंडस्केप पर नहीं क्लिक करना, आपको पोर्ट्रेट पर क्लिक करना है। तो आपको ए फोर पोर्ट्रेट पर क्लिक करना है तो आपकी जो PDF का साइज़ है पूरी का वो ए फोर हो जाएगा, जो कि आपको बोला गया है कि आपकी answer sheet A four size की होनी चाहिए। तो आपको ये ए फोर पर क्लिक कर लेना है। ऐसे जो आपकी पूरी की पूरी PDF है वो ए फोर साइज़ में हो जाएगी। देखिए, ये देखिए हर एक पेज है जो ए फोर साइज़ में हो गया है। दोस्तों वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए और साथ ही साथ फिर आपको क्या करना है, आप एक बार आप अपनी जो पूरी PDF है उसको देख लीजिए कि PDF सही बनी है। फिर आपको save pdf पर क्लिक करना है और save pdf पर क्लिक करके जो आपकी PDF है वो अपलोड होने लग जाएगी। यहाँ पर PDF जो है आपकी सेव हो जाएगी। फिर आपकी जो PDF है वो सेव हो जाएगी। फिर आपको शेयर पर क्लिक करना है और जो भी आपको लिंक दिया गया है ईमेल पर, उस पर आपको इस PDF को भेज देना है। ईमेल पर क्लिक करके जो भी आपको ईमेल दी गई है उस पर आप इस PDF को भेज दोगे तो इससे आपके टाइम है जो उसकी भी बचत होगी, क्योंकि इसमें बहुत ही कम टाइम लगता है PDF बनाने में। जो स्टूडेंट थे वो वैसे ही परेशान थे कि हमको PDF नहीं बनानी आती, तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करिए ताकि किसी भी स्टूडेंट को अगर PDF नहीं बनानी आती तो वो इस वीडियो को देखकर अपनी PDF बना सकता है। ये बहुत ही ईजी ट्रिक है PDF बनाने की, तो ज़्यादा ही ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकता है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद, जय हिंद।